नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। वैसे तो लोग कहते हैं कि पुलिस वालों की न दोस्ती अच्छी होती है न दुश्मनी अच्छी होती है, लेकिन इस वक्त जो मुंबई में चल रहा है, महाराष्ट्र की राजनीति में जो तूफान आया हुआ है, जो खलबली मची हुई है, उससे एक सबक पूरे देश के पुलिस वालों और अधिकारियों को मिलने वाली है कि जो राजनेता होते हैं, ये जो पॉलिटिशियंस हैं, इनकी भी न दोस्ती अच्छी न दुश्मनी अच्छी। क्योंकि आप देखिए किस तरीके से paramveer singh ने अपने पॉलिटिकल मास्टर्स के लिए अपना सब कुछ, अपनी पूरी इमेज जमीन में मिला दी और अब वहां पे मीटिंग चल रही है, मुख्यमंत्री, सचिव, बड़े-बड़े लीडर्स वहां पे ये तय कर रहे हैं कि paramveer singh को हटाकर किस दूसरे आईपीएस अधिकारी को वहां की कमान सौंपी जाए। इसकी पूरी मैं डिटेल आपको दूंगा, लेकिन समझना यह है कि आखिर महाराष्ट्र की सरकार paramveer singh के गर्दन पे तलवार क्यों चला रही है, क्योंकि इस तरह के सबूत और मिल गए हैं कि जिससे ये साफ-साफ पता चल रहा है कि paramveer singh के नाक के नीचे, मुंबई पुलिस कमिश्नर के नाक के नीचे, उसके दफ्तर के अंदर से इतनी बड़ी साजिश रची जा रही थी, इलीगल काम हो रहा था, उसके चहेते अधिकारी बाकायदा धमकी देने का काम कर रहे थे, विस्फोटक लगा रहे थे और जब ये मामला सामने आ गया तो सबूत मिटाने का काम कर रहे थे। अब ये sachin vaze रंगे हाथ पूरी तरीके से पकड़ा जा चुका है। कल हमने पांच छह अलग-अलग हमने खुलासे किए थे और आज जो खबर आई है वो भी तो और चौंकाने वाली खबरें हैं, क्योंकि अब ये मालूम चल रहा है कि sachin vaze ये किस किस्म का आदमी है भाई। इसने अपनी नौकरी, अपनी कुकर्म को छिपाने के लिए अपनी दोस्त के साथ ही गेम कर दिया, खेल कर दिया उसके साथ ही। अब पता ये चल रहा है कि Mansukh Hiren जिसकी गाड़ी वो इस्तेमाल कर रहा था, वो गाड़ी चोरी ही नहीं हुई थी, ये तो कई दिनों से ये sachin vaze इसका इस्तेमाल कर रहा था। मैं आपको एक एक्सक्लूसिव वीडियो दिखाता हूं, जिस वीडियो को देखने के बाद आपको समझ में आएगा कि ये डिवाइन जस्टिस, ये कर्मा का जो खेल है वो भी कितना निराला है। अब जरा इस वीडियो को देखिए। इसमें लेफ्ट साइड आपकी स्क्रीन के अंदर एक स्कॉर्पियो गाड़ी नजर आ रही है, वही ग्रीन कलर की स्कॉर्पियो। ये स्कॉर्पियो वही स्कॉर्पियो है जिसका इस्तेमाल सचिन वाजे की टीम ने अर्नब गोस्वामी को गिरफ्तार करते वक्त इस्तेमाल किया था। और ये जो वीडियो है, आपने कुछ तस्वीरें इसकी देखी थी, क्योंकि ये बहुत सारी तस्वीरें बाकायदा मुंबई पुलिस के लोग ही बांट रहे हैं, क्योंकि मुंबई पुलिस में भी कई सारे ऐसे अधिकारी हैं जो ये अच्छी तरीके से जान रहे हैं कि इन लोगों की वजह से कुछ, जिसको कह सकते हैं कि रोग ऑफिसर्स की वजह से पूरा महकमा बदनाम हो रहा है। तो सारे सबूत और सारे इनकी पोल पट्टी खोलने में भी मुंबई पुलिस का पूरा का पूरा हाथ साफ-साफ नजर आ रहा है। और इस वीडियो में आप देखिए किस तरीके से, और ये वीडियो मैं बता दूं, ये, ये वीडियो किस वक्त का है। ये उस वक्त का है कि जब मुंबई पुलिस एक टेलीविजन चैनल को रास्ते में रोक रही है और ये जो सचिन वाजे के टीम के लोग एक कार को रोक रहे हैं और कार के अंदर से ये तस्वीरें ली जा रही है और उस वक्त ये गाड़ी उसी जगह पे खड़ी है और ये सारे के सारे ये जो क्राइम इंटेलिजेंस यूनिट की जो है, क्राइम ब्रांच के इंटेलिजेंस यूनिट के जो अधिकारी, अधिकारी क्या कहेंगे तो गुंडे हैं, ये सारे लोग फिर उसमें बैठते हैं, फिर वहां से चले जाते हैं। ये वीडियो उस वक्त का है, मतलब खेल कैसा हुआ है, भगवान ने भी किस तरीके से दंडित किया है इन्हें। इन्हें समझ में आना चाहिए कि जो आप पाप करोगे, आप जो कुकर्म करोगे, वो सूद समेत आपसे इसी जीवन में उसका कर्ज आपको चुकाना पड़ेगा। और ये इन्हें पता नहीं था कि इतनी जल्दी भगवान इसमें जस्टिस करने वाला है। अब ये मालूम चल रहा है यही कार ये कभी चोरी नहीं हुई थी, ये दरअसल सचिन वाजे के कॉम्प्लेक्स में था, जहां वो रह रहे थे वहीं पे वह गाड़ी लगी हुई थी। जो बताया जा रहा था कि पांच दिन से ये गाड़ी गायब थी, वो गायब नहीं थी, वो सचिन वाजे के घर पे ही लगी हुई थी। और इसलिए सचिन वाजे ने अपने अधिकारियों के साथ मिलके अपने पूरे अपार्टमेंट, अपने कॉलोनी के जो 50 सीसीटीवी कैमरास और जो पूरा डीवीआर था, उसका जो वीडियो था, उसे वो गायब कर लिया, हटा लिया। और इसमें मालूम चल रहा है बाकायदा आप इलीगल काम भी लीगल तरीके से करते हो। ऐसी जो आप समझ सकते हैं कि मुंबई पुलिस को तो किस तरीके से इन लोगों ने डेंट किया है, ये स्कॉटलैंड यार्ड किस तरीके से काम करती है उसके बारे में आप सुनेंगे तो आप भी दंग रह जाएंगे, क्योंकि ये crime intelligence department Sachin Vaze के डिपार्टमेंट ने ही वहां जाकर के वहां के सिक्योरिटी कैमरास को हटाए, बाकायदा उसके लिए पत्र लिखा कि हमको इन्वेस्टिगेशन करना है, इसलिए ये सारी चीजें चाहिए, ये डीवीआर और सारा सबूत उठा के लेके चले गए। तो ये सबूत मिटाने का एक बहुत ही बड़ा मामला अब सामने आ गया है, क्योंकि मनसुख हिरेन की कार चोरी ही नहीं हुई थी। कार के अंदर सचिन वाजे के फिंगरप्रिंट्स मिल रहे हैं, कार के अंदर तोड़फोड़ करने की, चोरी होने की कोई सबूत नहीं मिली थी, ये फोरेंसिक रिपोर्ट भी आ गई। और अब ये मालूम चल रहा है कि सचिन वाजे के घर में ये गाड़ी लगी हुई थी और ये डीवीआर वगैरह सारा एविडेंस कि पता ही नहीं चल पाए। तो अब जब NIA ने उस डीवीआर को उपलब्ध कर लिया, उसकी जांच पड़ताल की, तो मालूम चला कि ये जो गाड़ी जिसकी मिस्ट्री बनी हुई थी कि चोरी हो गई तो पांच दिन ये कहाँ किसके पास थी, तो ये पुलिस वाले ही लेकर के घूम रहे थे। एक तस्वीर आपने देखी कि किस तरीके से अर्नब गोस्वामी को जिस दौरान गिरफ्तार किया गया उस वक्त भी ये गाड़ी मुंबई पुलिस के पास थी। और जब ये चोरी हो रही है, जब इसके जरिए बाकायदा पूरा साजिश रचा गया, मुकेश अंबानी के घर के बाहर वो जिलेटिन की छड़ें रखी गई, उस दौरान भी ये मुंबई पुलिस के पास ही था। अब एक और खुलासा हुआ, अब मालूम चल रहा है कि ये कितने शातिर हैं, ये तो क्रिमिनल माइंडेड लोग हैं, ये पता नहीं paramveer singh पुलिस महकमा चला रहे थे कि वहां पे कोई अंडरवर्ल्ड गैंग चला रहे थे। अब ये गाड़ियां जो सचिन वाजे इस्तेमाल कर रहा था, एक तो दो गाड़ियों का बात की बात है, एक गाड़ी स्कॉर्पियो ग्रीन कलर की जिसके बारे में मैं आपको बता रहा हूं, दूसरी गाड़ी सफेद इनोवा, सफेद इनोवा भी मुंबई पुलिस के पास, मुंबई पुलिस के लोग उसका इस्तेमाल कर रहे थे और सिर्फ इस्तेमाल ही नहीं कर रहे थे, इनके नंबर प्लेट्स को बदल बदल के इस्तेमाल कर रहे थे। इन दोनों गाड़ियों की जो नंबर प्लेट्स जो हैं वो कई बार बदली गई और अब NIA ने उस नंबर प्लेट बदलने वाले का भी पता कर लिया। अब जब पता कर लिया तो वहां मालूम चला कि आप ये समझिए कि NIA जहां जहां पहुंच रही है वहां पहले से ही एविडेंस को मिटाने का सारा काम सचिन वाजे और उसका गैंग जो है वो कर रहा था। ये किस तरह के क्रिमिनल माइंडेड लोग हैं ये लोग। बाकायदा जिस शख्स ने वो सारे नंबर प्लेट्स बनाए थे उसकी दुकान पे जाके उसके भी सारे जो डीवीआर हैं, उसके जो सीसीटीवी कैमरा जो फुटेज था वो सब अपने पास लेकर के चले आए। लेकिन NIA ने उस शख्स को तलाश लिया, उस दुकान वाले से पूछताछ की तो उसने साफ-साफ बताया कि पहली बार जब इसका नंबर प्लेट को बदलने के लिए जब आया था तो ये सचिन वाजे साथ में आया था, और जो दूसरी बार, जो लास्ट बार जो ये लोग पहुंचे हैं तो सचिन वाजे के टीम के अधिकारी लोग थे और ये सारे लोगों ने वहां का सारा डाटा, सारा वीडियो वहां से आपने हटा दिया। तो फिर एक एविडेंस को मिटाने का एक और प्रमाण मिल रहा है इस मुंबई पुलिस, इस गैंग के खिलाफ। अब ये सारी चीजें हो रही हैं और paramveer singh बिल्कुल सोए हुए, उनको कुछ पता ही नहीं चल रहा कि उनके ही ऑफिस के कॉम्प्लेक्स के अंदर इतनी बड़ी साजिश रची जा रही है और कोई छोटी मोटी बात हो, इसका मतलब यह है कि आपने इनको खुली छूट दे दी है कि मुंबई के अंदर कुछ भी आप कुकर्म कर लो, तुम्हारे पीछे हम बैठे हुए हैं, कोई तुम्हारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ेगा। अदरवाइज किसी भी पुलिस अधिकारी से आप इतनी इलीगल काम करवाने के लिए कहिए, वो कभी ऐसा नहीं करेगा। और एक सवाल ये भी पूछा जाना चाहिए कि मुंबई पुलिस क्या इसी तरीके से दूसरों की गाड़ियों को उठा करके नंबर प्लेट बदल बदल करके क्या उसको इस्तेमाल करती है हर जगह? ये तो बहुत बड़ी अपने आप में एक विडंबना है। दुनिया भर में पुलिस अपनी गाड़ी का इस्तेमाल करती है, क्या महाराष्ट्र सरकार के पास इतना भी पैसा नहीं है? अनिल देशमुख क्या मुंबई पुलिस को गाड़ी मुहैया नहीं करा सकते? खेल तो यहां करोड़ों का होता है, लेकिन गाड़ी जो है चोरी की हुई, किसी से छीनी हुई, किसी को ब्लैकमेल की हुई, उस गाड़ी का आप इस्तेमाल करेंगे। अब एक और नया खुलासा हुआ है कि अब तक जो एंटीलिया के पास जो ये गाड़ी रखी हुई थी, यही स्कॉर्पियो, उसके पास एक पीपीई किट में एक शख्स की तस्वीर आई थी, लेकिन वो तस्वीर जो थी वो पीछे की थी। अब ये पता चल रहा है कि NIA के पास उस दौरान का पूरा वीडियो सामने आ गया कि किस तरीके से 4 से 5 बजे सवेरे एक शख्स पीपीई किट पहन के वो बाकायदा वहां पे सारे इस पूरे साजिश को अंजाम देने में जुटा हुआ है। अब कैसे वो पैदल चल रहा है, किस तरह से वॉक कर रहा है, किस तरह के हाथ के मूवमेंट है, इसके लिए फॉरेंसिक टीम को लगाई गई है। और NIA के सूत्र बता रहे हैं कि पीपीई किट में कोई और नहीं, महान sachin vaze, ये shiv sena के नेता, एक्स नेता sachin vaze स्वयं इस काम को अंजाम दे रहे थे। paramveer singh साहब क्या करेंगे? उनके सबसे चहेते अधिकारी, आप ये देखिए, चहेते मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये तो अर्नब गोस्वामी और पर-, paramveer singh की लड़ाई में इस इंपॉर्टेंट केस को आपने इसी से करवाया था, इसी के जरिए ए के फोर्टी सेवन भेज के अर्नब गोस्वामी को गिरफ्तार कराया था। ये तो इस तरीके से एक पत्रकार को गिरफ्तार करने पहुंचा था कि जैसे वो पत्रकार नहीं कोई टेररिस्ट हो। अब सही चेहरा इनके ऊपर से, इनका जो चेहरे के ऊपर जो नकाब है वो खुल गया है। paramveer singh को जवाब देना होगा कई सारे सवालों का, और इसलिए महाराष्ट्र की सरकार अब ये समझ गई है कि इस मुद्दे पे न sachin vaze को बचाया जा सकता है, न paramveer singh के रोल को नकारा जा सकता है। उसकी अकर्मण्यता, उनका नकारापन पूरी दुनिया के सामने वो आ गया है और एक इस तरह का, इसको कह सकते हैं इनकेपेबल ऑफिसर, जिसके नाक के नीचे, जिसके दफ्तर के कॉम्प्लेक्स से इतनी बड़ी साजिश को अंजाम दिया जा रहा है, वो तो एक मिनट के लिए भी मुंबई पुलिस का पुलिस कमिश्नर बनने योग्य नहीं है। इसलिए अब इसे हटाने की तैयारी हो रही है। फिलहाल जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, मालूम चल रहा है कि मुख्यमंत्री, गृह सचिव, गृह मंत्री के साथ रजनीश सेठ नाम के एक आईपीएस ऑफिसर की बातचीत हो रही है और उनको शायद नया मुंबई पुलिस कमिश्नर बनाया जाए। अब इन नामों में कुछ बदलाव भी हो सकता है, कुछ ये हो रहा है, लेकिन जो खबरें आ रही हैं वो हम आप तक पहुंचा रहे हैं। लेकिन समझने वाली बात बस एक सी है कि आप कितने भी बड़े ओहदे पे क्यों ना बैठे हों, कितने भी ज्यादा आपको पॉलिटिकल समर्थन क्यों ना हो, कितने भी आप मुख्यमंत्री के लाडले क्यों ना हो, आप अगर इस देश के अंदर गलत करेंगे, किसी ईमानदार आदमी को परेशान करेंगे, गलत तरीके से लोगों को प्रताड़ित करेंगे, तो एक जस्टिस तो कोर्ट से मिलती है और दूसरा न्याय ऊपर वाला करता है। कोर्ट में तो आप बरगला करके लोगों को बाकायदा इन्फ्लुएंस से बच के निकल सकते हो, लेकिन जो आसमानी दंड पड़ता है उसका कोई इलाज नहीं होता है। हमारी नज़र इन तमाम खबरों पे बनी हुई है। आप देखते रहिए Capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।